जी नमस्कार, पार्ट टेन में आपका स्वागत है Creators Super 30 चैनल में। और पार्ट टेन लेके हम आए हैं सीक्वेंस सीरीज का और स्पेशल समेशन का। जैसे आइए गौर से देखिए, एस इन्फिनिटिव का समेशन का हम क्वेश्चन लेके आए। जैसे अगर यहां पर one plus one by two plus one by four plus one by eight plus dot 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 so infinity, यानी एस इन्फिनिटिव is equal to पहला टर्म वन माइनस ए, यहां वन और वन, ए का वैल्यू एक बटे दो है, ए का वैल्यू एक बटे, तो यानी एक बटे हम दो कर देंगे तो यहां पर आ जाएगा कितना, एक और दो में से एक बटे दो बराबर हो जाएगा दो, बराबर क्या हो जाएगा, कोई दिक्कत। अगला प्रश्न को बना के दिखाइए, एक, एक बटे तीन, एक बटे नौ, एक बटे सत्ताईस, dot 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 so infinity, क्या हो जाएगा, S infinitive is equal to पहला टर्म वन है, एक माइनस एक बटे तीन, इसको हम लोग हल कर देंगे, क्या कर देंगे, तो यहां दो बटे तीन, तीन ऊपर यानी तीन बटे दो। पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन जल्दी बनाइए, एक, एक बटे पांच, एक बटे पच्चीस, dot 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 so infinitive कितना होगा, पांच बटे, ये सही जवाब है, पांच बटा चार सही जवाब है। कैसे हुआ, ये क्लियर हो गया। यानी एस इन्फिनिटिव का हम वैल्यू निकाल सकते हैं। तो आप नाइन टेंथ में जो आप पढ़े थे, जैसे पॉइंट थ्री है, आ इस पर रिकरिंग है, इस पर क्या है, तो इसको आप लिख सकते हैं तीन, फिर पॉइंट जीरो थ्री, फिर पॉइंट जीरो जीरो थ्री। मेरी भाषा आप लोग को समझ में अगर आ रहा है बोलो यस या नो। तो यहां पर पॉइंट थ्री पर रेकरिंग था, पॉइंट थ्री पर बोलो यस या नो। तो यहां पर तीन बटे दस, तीन बटे सौ, तीन बटे एक हजार, सो इन्फिनिटिव लिख सकते थे कि नहीं लिख सकते थे। इसमें पहला टर्म क्या हुआ, तीन बटे दस, रेशियो क्या हुआ एक बटे, और एस इन्फिनिटिव का वैल्यू पता है ए बटे वन माइनस, यहां ए तुम्हारे पास क्या है, तीन बटे दस, और यहां एक बटे दस, तीन बटे दस, इसको हल करेंगे तो नौ बटे दस, तो दस चला जाएगा ऊपर, नौ हो जाएगा नीचे, दस दस कट गया, एक बटे तीन करने आया कि नहीं आया? तो आप लोग इसी रेकरिंग को वहां पर हम शॉर्टकट तरीका बताए थे, ब्रह्मास्त्र लगाना सिखाए थे, और यहां आप जीपी के समेशन से भी कर सकते हैं। जैसे अगर 3.8 पर रेकरिंग है तो आप मेरे अनुसार कीजिएगा तो आंसर डायरेक्ट हो जाएगा। क्या हम बोलेंगे, अड़तीस माइनस तीन बटे नौ, यानी पैंतीस बटे नौ। बोलो क्लियर है या नहीं है? लेकिन यही अगर जीपी से आपको बनाना रहे, कैसे बनाना है, तो इसका मतलब समझो थ्री प्लस थ्री आठ बटे दस, आठ बटे सौ, आठ बटे एक हजार, आठ बटे दस हजार, आठ बटे एक lakh, dot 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 infinity. बोलो यस या नो? सब लोग को आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आ रहा है। यहां तीन का तीन हो गया, यहां ए का वैल्यू क्या आया जल्दी बताओ, आठ बटे दस, आर का वैल्यू एक बटे, तो एस इंफिनिटी बराबर क्या फॉर्मूला होता है, ए बटे वन माइनस ए का वैल्यू क्या हो गया, आठ बटे और वन माइनस एक बटे, तो आठ बटे दस और नौ बटे दस। बोलो यस या नो, आ रहा है कि नहीं आ रहा है करने? अब इसको सॉल्व करोगे, क्या करोगे, तो दस से दस क्या हो गया, आठ बटे क्या हो गया, यानी यहां तीन प्लस आठ बटे नौ। बोलो ऐसा नो। अब नौ तिया सत्ताईस, अब आठ पैंतीस बटे नौ। कोई दिक्कत करने आ रहा है सब लोग को अच्छे ढंग से? अगले प्रश्न जो है यहां पर 2.32 पर रिकरिंग है, तो अगर हमारे बुक के अनुसार बनाओगे तब तुम्हारा क्या हो जाएगा, 232 माइनस दो बटे नाइन्टी नाइन, यानी 230 बटे नाइन्टी नाइन आंसर हो गया।
अगर ये बुक के भाषा से बनाना चाहोगे, किसके भाषा से, तो यहां दो प्लस बत्तीस बटे सौ, बत्तीस बटे, अगला क्या हो जाएगा बत्तीस बटे चार जीरो, कितना जीरो हो जाएगा, अगला क्या हो जाएगा बत्तीस बटे छह जीरो। सो इन्फिनिटी तक बोलो यस या नो। यहां दो का दो हो गया, बत्तीस बटे सौ, बत्तीस बटे ये सॉरी ए का वैल्यू क्या हो गया यहां पर जल्दी बताओ, बत्तीस बटे, और आर का वैल्यू हो गया एक बटे सौ, एक बटे, फार्मूला क्या जानते हो, S, S infinity is equal to A बटे वन माइनस, यानी बत्तीस बटे सौ, बत्तीस बटे के बटे एक माइनस एक बटे सौ, बत्तीस बटे सौ, निन्यानवे बटे सौ, सौ से सौ का हो गया, तो यहाँ बत्तीस बटे क्या बचा निन्यानवे, आ रहा है कि नहीं। पहले से टर्म क्या था दो, अब बत्तीस बटे निन्यानवे हो गया, अब पहाड़ा पर हो गए निन्यानवे एलसीएम, नौ दूनी अठारह। बोलो अगर आपको बात समझ में आया होगा तो आप जरूर बताएंगे। करने आ गया। अब यहां पर देखेंगे कि अगर और रहे 2.32 पर केवल रिकरिंग, बोलो यस या नो।